नमस्कार, जोहार सभी साथियों का स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, खास करके सीजीएल की या फिर जेपीएससी की जो लोग तैयारी करने वाले हैं, ऐसे कैंडिडेट्स का फ़िलहाल आगे क्या फ्यूचर है, इस पे हम लोग आगे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आप सबने देखा होगा आज मीटिंग बुलाई गई थी तमाम शिक्षक गणों के द्वारा, छात्र नेता भी वहाँ पहुँचे, ठीक है। कुछ लोग जेएसएससी ऑफिस गए थे, कुछ कुछ टीचर्स, उस पर भी हम लोग आगे बात करेंगे। अभी भी ऐसा लग रहा है कि कुछ टीचर्स अलग रास्ते जा रहे हैं और कुछ अलग रास्ते जा रहे हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही गलत है। सबको एक ही प्लेटफॉर्म पे आना चाहिए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आगे एक एक चीज़ एक्सप्लेन करूँगा, उसके बाद आप लोग खुद से डिसाइड करिएगा। आज लगभग दो ढाई सौ या तीन सौ के आसपास लोग मीटिंग में पहुँचे थे। तमाम विषयों पे वहाँ पे बात हुई और उसके तहत आगे प्रोग्राम्स भी हो रहे हैं। कैंडल लाइट प्रोटेस्ट भी ऑर्गेनाइज़ किया गया है और आने वाले दिनों में एक शायद बहुत बड़े लेवल पर एक प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। इसी बीच ये भी खबर आई कि जो हमारे मुख्यमंत्री मिसिंग थे, वो बिल्कुल सीना चौड़ा करते हुए झारखंड पहुँचे वो, ठीक है। काफ़ी वो गौरवान्वित फील कर रहे थे झारखंड आते हुए। और उसके बाद आनन फानन में बहुत सारी मीटिंग्स वगैरह हुई, ये सारी चीज़ें आप जानते हैं। सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात थी कि जहाँ सारे विधायक और मंत्री बैठे थे वहाँ उनकी धर्मपत्नी जी भी मौजूद थी। मैसेजिंग बिल्कुल क्लियर है, ठीक है ना। जितने भी मीटिंग्स इन लोगों की हुई है, आप उस मीटिंग के समय को देख करके और अप्रोच को देख करके इतना तो बिल्कुल आश्वस्त हो सकते हैं कि मीटिंग में कहीं भी छात्रों से जुड़ी हुई कोई भी बात की चर्चा नहीं की गई है, ठीक है, कहीं से भी दूर दूर तक छात्रों से जुड़ा हुआ, चाहे आपका एग्जामिनेशन हुआ है, पेपर लीक हुआ है, ऐसे किसी भी विषय को वहाँ पे एड्रेस नहीं किया गया। वहाँ सिर्फ और सिर्फ सरकार कैसे चलानी है, सरकार को कैसे बचाना है, यही सब विषयों पर चर्चा हुआ है, ठीक है। उनके अभी एजेंडे में ये एग्जामिनेशन या फिर इससे जुड़ी हुई बातें दूर दूर तक नहीं है, जिस प्रकार का सिचुएशन है, ठीक है। दूसरी तरफ आप देखे होंगे कुछ शिक्षक जाके चेयरमैन से मिले हैं और ये वही शिक्षक लोग हैं जो 28 तारीख से पहले लगातार चेयरमैन से मिल करके लगातार दबाव बना रहे थे कि एग्जामिनेशन कराना है, ठीक है, जो कि चलिए उस टाइम के हिसाब से सही भी था, हर कोई चाह रहा था कि एग्जामिनेशन हो। लेकिन बहुत सारे लोग ये भी जान रहे थे कि 28 तारीख को एग्जामिनेशन होना बिल्कुल भी संभव नहीं है। मैंने बहुत बार बोला भी था कि मुझे तो बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो पा रहा है कि 28 को ये लोग एग्ज़ाम ले पाएंगे, और मैं अकेला नहीं था, बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा था। लेकिन अंततः इन्होंने एग्जामिनेशन लिया और उसका क्या परिणाम निकला वो आप सबके समक्ष है, ठीक है। और आज ये लोग लाइव आकर के बोल रहे हैं कि हम लोगों ने चेयरमैन से मिला, उनसे बात की, तमाम चीज़ों पे बात की। अब सिचुएशन वैसा नहीं रहा है कि चेयरमैन से बात की जाए, ठीक है। अब चेयरमैन से बात करने लायक कोई सिचुएशन नहीं रह गया है, ठीक है। और चेयरमैन को सबसे अधिक टारगेट किया जाना चाहिए, उनसे बात करने का कोई मतलब ही नहीं बनता है।
उनको टारगेट करना चाहिए, उनसे सवाल जवाब होना चाहिए कि ऐसा कैसे हो गया और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर रहे। वो सामने आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस उनको करना चाहिए, स्टूडेंट्स को बताना चाहिए कहाँ चूक हुई, कैसे क्या हो गई, आगे उनका क्या प्लान है। लेकिन लोग, शिक्षक ठीक है वो ऐसा प्रिटेंड कर रहे हैं कि छात्र हित में वो जा रहे हैं, लेकिन छात्र हित में अगर कोई भी टीचर या कोई भी छात्र नेता कुछ डिसीजन ले रहा है तो इंडिविजुअल बेसिस पर ना ले। दो चार शिक्षक मिल जाते हैं, सोचते हैं हम लोग जो मिल के करेंगे वो सारा सच सही ही होगा, वो जस्टिफाइड होगा, ऐसा नहीं है। अभी जेएसएससी ऑफिस जा कर के चेयरमैन से मिलने का कोई मतलब नहीं है, कोई भी मतलब नहीं है। उनसे सवाल जवाब होना चाहिए और बहुत ही सख्त लहजे में सवाल जवाब होना चाहिए, उनसे रिक्वेस्ट नहीं करना चाहिए। बोले ना, याचना वाला समय नहीं, अब रन वाला समय है। जेएसएससी चेयरमैन को अकाउंटेबल अब बनाना होगा, उनसे सारी चीज़ों की उनसे जवाबदेही फिक्स करनी होगी। आखिर धांधली हुआ है तो कहीं ना कहीं उसमें चेयरमैन या बाकी लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, नहीं इन्वॉल्वमेंट है तो आप लोग सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? बहुत सारे लोग बहुत तरह की बातें कर रहे हैं, बहुत तरह की। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि चेयरमैन इन्वॉल्व है, कोई बोलता है मुख्यमंत्री इन्वॉल्व है। तो इन तमाम अटकलों पे विराम खुद चेयरमैन को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ही लगाना चाहिए। ठीक है, चार तारीख की जो भी लोग बात कर रहे हैं एग्जामिनेशन होगा नहीं होगा, अब मैं क्या बोलूँ, चार तारीख का पेपर भी वायरल है और बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास पेपर पहुँच गया है चार तारीख का, तो एग्जामिनेशन होने का कोई संभावना नहीं है चार तारीख को, कोई मतलब नहीं है। जो भी लोग बाहर से आने वाले हैं आप लोग को आने की कोई आवश्यकता नहीं है। चार तारीख आप बिल्कुल मान के चलें कि पूरा धोखा ही होगा, आज या कल तक नोटिस आ जाएगा। ठीक है, फिलहाल अभी निकट भविष्य में कोई भी एग्जामिनेशन होने की दूर दूर तक कोई संभावना नहीं लग रही है जेएसएससी के द्वारा, क्योंकि फिर से ये लोग एजेंसी चेंज करेंगे। उसके बाद ये भी डिमांड रखा जा रहा है कि पीटी प्लस मेंस दोनों लीजिए, सिर्फ एक एग्जामिनेशन से नहीं होगा। तो इन तमाम चीज़ों को देख करके ये लग रहा है कि अब इस सरकार से एग्जामिनेशन जेएसएससी खास करके कंडक्ट हो जाएगा, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, कहीं दूर दूर तक संभावना नहीं है। देखिए जेपीएससी में क्या हो सकता है, जेपीएससी लास्ट बार का आप सबने देखा ही था, इस बार भी देखते हैं क्या हो सकता है। ठीक है, उसकी तैयारी आप लोग चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन जितने भी सीजीएल वाले एस्पायरेंट हैं अब आपके पास कोई होप नहीं है फ़िलहाल। फ़िलहाल अब जब सरकार चेंज होगी, अगर होती है तो, क्योंकि बहुत सारे लोग सपोर्टर हैं अभी भी, अंधभक्त को अंधभक्तों की कमी नहीं है, बहुत सारे लोग अभी भी जेएमएम के सपोर्ट में हैं। तो अगर सरकार बदलती है तो शायद आपको निकट भविष्य में एक दो साल के अंदर सीजीएल फिर से देने का मौका मिले। बिल्कुल मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्ट बता रहा हूँ, उससे पहले बिल्कुल भी सीजीएल की उम्मीद तो कम से कम अब ना करें। ठीक है, सरकार सबने मिलके बनाया था और इसका बिल्कुल सटीक सरकार ने आप सबको रिजल्ट दिया है।
ठीक है, जाति और धर्म और ये सब चीज़ों को देख करके जो लोग सरकार बनाते हैं, बिल्कुल सटीक उनको जवाब मिला है कि क्या होता है, बिना सोचे समझे किसी को भी सपोर्ट करने का परिणाम क्या हो सकता है, वो इस सरकार ने आपको बताया है। ठीक है, तो फिलहाल वेट करिए और जेपीएससी की तैयारी कर सकते हैं। एक FRUARY से शायद फॉर्म भरना स्टार्ट कराया जाएगा, तो 300 सीटें हैं, मान के चलिए कि 150 सीट ही है, क्योंकि फेयर एग्जाम फेयर सिलेक्शन 150 से ज़्यादा नहीं हो पाएगा, उसके बाद सारी सीटें तो बिकेंगी ही, तो 150 पे फाइट करना ये मान करके तैयारी जेपीएससी का आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं। आगे आप लोग क्या सोच रहे हैं, आप लोग भी कमेंट करके अपनी राय बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।